शिफसेना शिंदेगुट के कल्यानपूर वे शहर प्रमग महेश गायकवार पर फाइरिंग के मामले में बिज़ेपी के विधायक गनपग गायकवार सही तीन लोगों को नियायले ने 14 फरवरी यानी 11 दिनों तो पुलिस कस्टेडी में रखने का आदेश दिया के कल राट उलासनगर के हिल लाइन पुलिस स्टेशन में वरिष्ट पुलिस निरिक्षक के कैबिन में विधायक गनपग गायकवार ने महेश गायकवार और राहूल पाटिल पर अंदा धुन्द फाइरिंग की थी गटना में बुरी तरह घायल बहिश गैकवार और राहूल पाटिल को उपचार ठाने की जुपीटर अस्पिटल में चल रहा गए जहां उनकी अहलत अब खत्रे से बाहर बताई जा रही है वही इस मामले में आज यानिकी शनिवार की शाम गनपत दैकवार को उलासनगर की चोपड़ा कोर्ट में पेश किया गया हाला कि लॉण ओर्डर को देखते हुए पुलिस ने वीडियो कंफेंसिंग के जरिये आरोपी को कोर्ट में पेश करनी के अनुमती मांगी थी लेकिन कोर्ट ने प्रत्यक्ष रूप से आरोपी को पेश करने का आदेश दिया पुलिस प्रशासनग की कड़ी सुरक्षा विवस्ता के बीच नेयले में पेश करने के बाद विदायक को 14 परवरी तक पुलिस हिरासत में रखने का आदेश मिला है उनके उपर हत्यक की कोशिश और आम्स एक्ट जैसे संगीन धाराओं के तखेत के इस दर्ज किया गया है पता दे कि इस घटरा में हिल लाइन पुलिस ने छे लोगों पर नामज़द मुकदमा दर्ज किया है जिसमें विदायक समय तीम लोगों को पुलिस ने मौके से ही गिरफतार कर लिया अन्य तीम की तलाश जारिक है सब्सक्तार कि पीपश्य के आप दो लौष मैं ने-ख marching लोगों समय ओना और दो विदा नताय आप सयंडार को जो सब्सक्तार के सब्सक्राइस तो फ्सक्रांण के लुद स्कॉलिक करतो शाहिम counsel a 1 जुक भीवैं आप से इस के लाइं घॉजजाए वाग भीजाे लिए अधिरेशन आपके नहीं होई तो देकिन नावाले काई रहा पूछ बात नहीं होई तो इंवेस्टिकेशन सब्सक्राइब और भी कुछ थी नहीं होई तो देकिन आपके रहा प्रचेशन सब्सक्राइब